जैसा कि इसके पहले के वीडियो में हमने liberalism मीन्स उदारवाद की विचारधारा को डिटेल में समझा, अब हम neo liberalism मीन्स नव उदारवाद को बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। Hello Friends, मैं हूं rashmi और आप देख रहे हैं politicalsciencein10minutes, जहां मैं आपको Political Science के कॉम्प्लेक्स कंसेप्ट्स को बहुत ही ईजिली समझाने वाली हूं। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो लेक्चर को। Neoliberalism को समझने से पहले थोड़ी सी brief history भी इसकी देख लेते हैं, क्योंकि neolibralusm जो है वो सेवनटीन सेंचुरी के क्लासिकल liberalism का ही आइडियोलॉजिकल ब्रांच है, जहां क्लासिकल liberalism इंडिविजुअल फ्रीडम और लेजे-फेयर की बात करता है, जो इस बात पर भी एम्फेसिस करता है कि मार्केट को फ्री छोड़ देना चाहिए और स्टेट का इस पर मिनिमम कंट्रोल होना चाहिए। लेकिन जो क्लासिकल liberalism है वो समय के साथ मॉडिफाई होता रहा है। फॉर एग्जांपल, अगर हम स्टार्टिंग में देखें तो, या फिर हम क्लासिकल liberalism को स्टार्टिंग के रूप में देखें तो यह negativeliberalism के रूप में इमर्ज होता है, जहां वह स्टेट के इंटरफेरेंस को कम करने की वकालत करता है। फिर हम ट्वेंटिएथ सेंचुरी के स्टार्टिंग में देखते हैं कि liberalism के एग्जिस्टेंस पर खतरा दिखाई देने लगता है, just because of, um, unregulated capitalism और इनइक्वालिटी की वजह से। तो ऐसे में जो, ऐसे में ये होता है कि liberalism अपने आप को positiveliberalism में कन्वर्ट कर देता है, जहाँ पर यह स्टेट की वेलफेयर होने की बात करता है और पब्लिक सेक्टर और सोशल सर्विस को प्रोवाइड करने की बात करने लगता है। मतलब यहाँ पर जो positiveliberalism होता है, यहाँ पे वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट आ जाता है। लेकिन ओवर द टाइम हम ये देखते हैं कि जिस positiveliberalism के तहत स्टेट वेलफेयर की बात की जाती थी, अब वो धीरे-धीरे स्टेट का इंटरफेरेंस इकोनॉमिक एक्टिविटी में बढ़ने लगता है, जिसका रिजल्ट ये होता है कि इकोनॉमी जो होती है वो स्टैग्नेट हो जाती है। लाइक इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल सिकनेस आ जाता है और, um, इकोनॉमी ठीक से रन नहीं कर पाती। तब ऐसे सिचुएशन में neolibralusm का एमरजेंस होता है, जहाँ पर फिर से उसी लेजे फेयर की पॉलिसी और मिनिमम स्टेट जैसे कॉन्सेप्ट को रिवाइव करने की बात की जाती है। इस तरह हमने एक, अ, neolibralusm के एमरजेंस का ओवरऑल बैकग्राउंड देखा। अब आगे की स्लाइड में हम इसे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। Neolibralusm की आइडियोलॉजी को डिटेल में समझने से पहले हम ये समझते हैं कि neolibralusm आखिर में क्या है। Neolibralusm एक ऐसी विचारधारा है या कहें एक ऐसा पॉलिसी मॉडल है जो फ्री मार्केट कंपटीशन को एम्फेसिस करता है, जिसे जनरली लेजे फेयर के साथ एसोसिएट किया जाता है। मतलब स्टेट का मिनिमम इंटरफेरेंस की बात यहाँ पे होती है। वहीं ये एक ऐसा, ऐसा पॉलिसी मॉडल भी प्रोवाइड करता है जो इकोनॉमी के प्राइवेट ओनरशिप की बात करता है। मतलब जहाँ इकोनॉमी या मार्केट जो है वो गवर्नमेंट पे रेग-, गवर्नमेंट से रेगुलेटेड ना होकर के, अ, प्राइवेटली रेगुलेटेड होगी।
इस तरह हम कह सकते हैं कि जो क्लासिकल, ये जो है वो क्लासिकल liberalism का एक अपडेटेड वर्जन है, क्योंकि कंसेप्ट वही है, चाहे वो मिनिमम गवर्नमेंट का हो या इंडिविजुअल फ्रीडम का हो या फ्री मार्केट का हो, बस जो है टाइम लाइन चेंज हो गया है। तो अब अगर हम इसका कोर आइडिया देखें तो ये जो है वो कहता है कि मार्केट कैपिटलिज्म जो होता है वो एफिशिएंसी लाता है और उसके साथ साथ ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी लाता है। मतलब ये कह सकते हैं अगर हम neo liberalism का कोर आइडिया देखें तो कोर आइडिया इस पर फोकस करता है कि कैप मार्केट कैपिटलिज्म के द्वारा ही हम ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी ला सकते हैं। यहाँ पर कई ऐसे थिंकर हैं जो neo liberalism को सपोर्ट करते हैं, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट नाम है, हेक हेक है, मिल्टन फ्रीडमैन है और रॉबर्ट नॉजिक है। इनका नाम आप हमेशा याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में हमेशा पूछता है कि न्यू लिबरल थिंकर कौन है। तो ये तीन प्रोमिनेंट थिंकर हैं जिनकी राइटिंग्स में हमें न्यू लिबरल आइडिया देखने को मिलता है।
अब आइए neo liberalism के एमरजेंस को देखते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के मिड टाइम से ही या कहें नाइनटीन सेवेंटीज़ के डिकेड से ही जितने भी लिबरल थिंकर हुए वो उनको ये रियलाइज़ हो जाता है कि Positive liberalism के आइडिया को फॉलो करने के कारण इकोनॉमी स्टैग्नेट हो गई है, मतलब स्टेट का कंट्रोल बढ़ गया है। इसलिए क्या हो रहा है कि स्टेट जो इकोनॉमी है वो ग्रोथ नहीं कर पा रही है, स्टैग्नेशन आ गया है। इसलिए कई लिबरल थिंकर्स ने क्लासिकल liberalism को रिवाइव करने की बात की। यहाँ पर क्लासिकल लिबरल liberalism का मतलब ही होता है इंडिविजुअल फ्रीडम और फ्री मार्केट। तो यही हो गया था ना Positive liberalism में, ये हुआ था कि फ्री मार्केट का कॉन्सेप्ट थोड़ा कम हो गया था और स्टेट का रोल थोड़ा बढ़ने लगा था, एक वेलफेयर स्टेट की बात होने लगी थी। लेकिन इसी की वजह से क्या हो रहा था, हमें कई नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिल रहे थे। इसलिए जो लिबरल थिंकर थे उन्होंने फिर से न्यू जो क्लासिकल liberalism था उसको रिवाइव करने की बात की, मतलब फ्री मार्केट को रिवाइव करने की बात की। और इस तरह हम देखते हैं कि इस इस थ्योरी का जो इंटेलेक्चुअल फाउंडेशन था वो फ्रेडरिक हेयक ने रखा था। वो कहते हैं कि Positive liberalism को अपनाने की वजह से स्टेट का कंट्रोल बढ़ गया था और सेम यही आर्ग्यूमेंट मिल्टन फ्रीडमैन की भी राइटिंग में हमें देखने को मिलता है।
तो इस तरह हम देखते हैं कि नाइनटीन सेवेंटीज़ के डिकेड में neo liberalism को एक ग्लोबल अप्रोच की तरह जो डिफरेंट कंट्रीज़ थी उन्होंने अपनाया, जिसमें था free market, open competition, market liberalisation, privatisation. ये सारे कंसेप्ट को कंट्रीज़ के द्वारा न्यू लिबरल पॉलिसी के तहत अपनाया गया। यहाँ पर ये बात बहुत ध्यान देने वाली है कि ये सारे इवेंट को बढ़ावा देने में IMF, World Bank, international financial institution का भी बहुत ज़्यादा ही कंट्रीब्यूशन रहा। उसे हम न्यू लिबरल पॉलिसी को प्रमोट करने वाले मेजर इंस्टीट्यूशन की तरह भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि अब वर्ल्ड में ऐसा होने लगा था कि आईएमएफ का जो रोल था, मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो रोल था, पहले क्या था आईएमएफ का रोल, मतलब न्यू लिबरल पॉलिसी आने से पहले वो क्या करता था, वर्ल्ड की इकोनॉमी को
मैनेज करता था और ऑब्जर्व करने का काम करता था। लेकिन जैसे ही neo liberalism आता है उसका रोल थोड़ा चेंज हो जाता है, वो डिफरेंट गवर्नमेंट को फाइनेंशियली असिस्ट करने लगता है। मतलब अब आईएमएफ का रोल जो था वो कंट्रीज़ के डोमेस्टिक इकोनॉमी तक बढ़ गया था। वहीं दूसरी ओर जो वर्ल्ड बैंक का जो रोल था उसका भी रोल बढ़ गया था, क्योंकि अब क्या करने लगा था, वर्ल्ड बैंक जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को सपोर्ट करने लगा था। और ये सब पॉसिबल कैसे हो पाया? तो ये सब पॉसिबल ऐसे हुआ कि जैसे ही वर्ल्ड में न्यू लिबरल पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट होने लगी, वैसे ही वो सब इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन क्या करने लगे, अ, उस न्यू लिबरल पॉलिसी के थ्रू कंट्रीज़ के साथ इंटरेक्ट करने लगे या फिर उन उनकी कंट्री की इकोनॉमी को इम्पैक्ट करने लगे। वहीं neo liberalism के डेवलपमेंट में एक और इम्पॉर्टेंट पॉलिसी एजेंडा सामने आता है जिसका नाम है वॉशिंगटन कंसेंसस एजेंडा 1989। बेसिकली ये यूएस के द्वारा दिया हुआ 10 रिफॉर्म पॉलिसीज़ था, ठीक है, जिसमें 10 रिफॉर्म पॉलिसीज़ दी गई थी, जिसमें था physical discipline, public expenditure priorities, tax reform, interest rate, exchange rate, trade liberalisation, foreign direct investment, privatisation, deregulation and property rights. ये सब ऐसे 10 पॉलिसी रिफॉर्म थे जिसकी, जिसको ये माना जाता है कि ये न्यू लिबरल पॉलिसीज़ को बढ़ावा देने के लिए ये एक माइलस्टोन थे। अब आइए neo liberalism के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को भी डिस्कस कर लेते हैं। इसमें पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है free market economy and market liberalisation, वहीं दूसरा है मिनिमम स्टेट एंड लेजिफेयर, तीसरा है रिमूवल ऑफ ट्रेड बैरियर्स, चौथा है supporter of open competition in the market, वहीं पांचवा है प्राइवेटाइजेशन, छठवां है ग्लोबलाइजेशन, सातवां है एम्फेसिस ऑन एंटरप्रेन्योरशिप, वहीं आठवां है replacement of citizen as a consumer, क्योंकि अब क्या हो रहा था, चीज़ें मार्केट ओरिएंटेड हो रही थी, तो सिटीज़न अब सिटीज़न नहीं रहा, अब सिटीज़न को एज अ कंज्यूमर ट्रीट किया जा रहा था। वहीं नेक्स्ट है फ्री सर्कुलेशन ऑफ कैपिटल, अब हर चीज़ ओपन हो गया था तो जो कैपिटल था उसका सर्कुलेशन फ्रीली हो रहा था। और वहीं लास्ट है फ्रीडम ऑफ इन्वेस्टमेंट, मतलब मार्केट के ओपन, मार्केट ओपन हो गया, मार्केट फ्री हो गया, इससे क्या हुआ, इन्वेस्टमेंट बढ़ने लगा।
अब आइए neo liberalism के कुछ वर्ल्ड में कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट हुए हैं उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जिसमें पहला है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, मतलब अब क्या हुआ था, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को बहुत सीरियसली लिया जाने लगा, लॉ के प्रोटेक्शन की बात होने लगी, इंडस्ट्रियल ट्रेडमार्क या ब्रांड जो भी कॉपीराइट जैसे इश्यूज़ थे वो सबको इंपॉर्टेंस दिया जाने लगा, क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया था, नए नए प्लेयर्स मार्केट में आ रहे थे। ऐसे में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को सेव करना भी एक चैलेंज हो गया था, तो ऐसे में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स रिलेटेड कानून भी आए। वहीं इसमें दूसरा है ग्लोबलाइजेशन को इसे एम्फेसिस मिला, क्योंकि सारी चीज़ें मार्केट ओपन हो गई थी, लोगों का फ्री मूवमेंट हो रहा था, तो इससे क्या हो रहा था कि गुड्स और कैपिटल का फ्री फ्लो हो रहा था, जिससे ग्लोबलाइजेशन को बूस्ट मिल रहा था। वहीं तीसरा है फ्री मार्केट, और इसमें चौथा है free movement of goods and services. Market की फ्री हो, जैसे मैंने पहले ही बताया कि मार्केट फ्री हो गया था, इसलिए लोगों का, गुड्स का, सर्विसेज का, सबका फ्री मूवमेंट हो रहा था। तो ये सब जो थे वो neo liberalism के पॉजिटिव इम्पैक्ट थे।
अब आइए न्यू liberalism के कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट को भी डिस्कस कर लेते हैं। इसमें पहला है इंक्रीजिंग इनइक्वालिटीज़। मतलब न्यू लिबरल के एमरजेंस के बाद से ही वर्ल्ड में हमें इनइक्वालिटी देखने को मिलती है। मतलब इसमें क्या हो रहा था कि neo liberalism होने से क्या हो रहा था, फ्री मार्केट हो रहा था, फ्री कंपटीशन हो रहा था। तो इसमें क्या हो रहा था कि लोगों को जो बड़ी कंट्रीज़ थी उनको तो फ़ायदा हो रहा था, लेकिन जो छोटी कंट्रीज़ थी वो कहीं ना कहीं सस्टेन नहीं कर पा रही थी। इसलिए क्या हो रहा था कि वर्ल्ड में इनइक्वालिटी आ रही थी, मतलब गरीब कंट्री और गरीब हो रही थी और अमीर कंट्रीज़ और अमीर हो रही थी। वहीं इसका दूसरा नेगेटिव इम्पैक्ट है ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस 2008। वहीं इसका अगर हम सेकेंड नेगेटिव इम्पैक्ट हम देखते हैं तो ये हमें ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के रूप में दिखाई देता है, जहाँ पे कई नीब्र कई न्यू लिबरल पॉलिसीज़ की वजह से जो बड़े-बड़े इकोनॉमिक पावर थे ना वो डेथ में आ गए थे। जिसका परिणाम ये हुआ था कि 2008 में क्या हुआ था कि पूरा मार्केट ही क्रैश कर गया था। वहीं अगर हम इसका तीसरा नेगेटिव इम्पैक्ट देखें तो हमें exploitation of the developing countries के रूप में दिखाई देता है। इसमें होता ये है कि जो बड़ी-बड़ी कंपनियां थी या जो डेवलप्ड कंट्रीज़ थी वो क्या कर रही थी, न्यू लिबरल पॉलिसी के तहत इन जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थी उनके मार्केट और उनके रिसोर्सेज का यूज़ कर रही थी। तो इससे क्या हो रहा था, इन डेवलपिंग कंट्रीज़ का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। वहीं अगर इसके चौथे नेगेटिव इम्पैक्ट की बात करें तो हमें ये एक नई तरह की मोनोपोली के रूप में दिखती है। मतलब अब वर्ल्ड में न्यू लिबरल पॉलिसीज़ के आने के बाद pharmaceuticals, IT companies, airlines, banking, oil industries जैसे नए इकोनॉमिक प्लेयर हमें देखने को मिलते हैं जो अपनी मार्केट में नई मोनोपोली क्रिएट करते हुए दिखाई देते हैं। वहीं neo liberalism के हमें कई और नेगेटिव इम्पैक्ट दिखते हैं, जैसे कि ग्लोबलाइजेशन का नेगेटिव इम्पैक्ट हमें दिखता है। वहीं हमें अनसस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ दिखाई देता है, जो मैंने पहले डिस्कस किया था कि कैसे जो कंट्रीज़ हैं उसमें इनइक्वालिटीज़ आ गई थी। वहीं जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थी वो न्यू लिबरल पॉलिसीज़ की वजह से डिसएडवांटेज पोजीशन पे थी। वहीं हम देखते हैं कि वर्ल्ड में कंज्यूमरिज्म को बढ़ावा मिलता है और प्राइवेटाइजेशन बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है। तो इस तरह हमने ओवरऑल हमने एक न्यू लिबरल पॉलिसीज़ या neo liberalism का पूरा आइडिया देखा और देखा किस तरह liberalism जो है वो समय के साथ मॉडिफाई होते हुए एक नए दौर में पहुंच जाता है, वो न्यू लिबरल पॉलिसी का रूप अपना लेता है। मतलब कहीं ना कहीं क्लासिकल liberalism ही हमें न्यू लिबरल पॉलिसी के रूप में अकॉर्डिंग टू सिचुएशन दिखाई देता है।
अगर आपको इसी तरह political science के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने हैं तो please do like, share and subscribe my channel. It is my small initiative towards spreading knowledge. उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा और हाँ, अपने विचार, अपने सजेशन कमेंट करना ना भूलिएगा। Till then, bye bye and keep learning.